बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग का चैप्टर नंबर 2, जो कि concept of value and belief है। उसमें हम आज Introduction करेंगे, उसके बाद value and belief के बारे में डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो चलते हैं ऑब्जेक्टिव्स की तरह। Concept of value and belief के टोटल 5 ऑब्जेक्टिव्स हैं, जिनमें से हमने आज just value and belief pattren को डिस्कस करना है। ठीक है, बाकी के 4 हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करते जाएंगे। So first of all, what is value? Value लफ्ज़ जो एक वर्ड है, अगर आप value बोलते हो तो आपके माइंड में क्या चीज़ आती है? value मीन्स किसी भी चीज़ की value ही होती है ना। तो यहाँ पर हम क्यों पढ़ रहे हैं इनको? value क्या चीज़ है? value एक कंसेप्ट है जो कि रिप्रेजेंट करता है किसी भी चीज़ या किसी इंसान की वर्थ को या उसकी इम्पोर्टेंस को, कि हमारे हिसाब से उस चीज़ या फिर उस, उस इंसान की क्या वर्थ है, उसकी क्या इम्पोर्टेंस है। तो ये जस्ट क्या है? value है। ठीक है, उसके बाद value often guides human behavior and decision making. Value हमेशा इंसान को गाइड करता है उसको अपने बिहेवियर में चेंजेस लाने के लिए, उसको डिसीजन मेकिंग में लिए, और अगर उसका value जो है वो अच्छा होगा तो वो सोसाइटी में अपनी प्रायोरिटी को इंक्रीज़ करवा सकता है और वो खुद की पर्सनैलिटी को भी शेप कर सकता है अपने हिसाब से, अगर कि उसके वैल्यूज़ जो है वो डिफरेंट ऑब्जेक्ट या फिर डिफरेंट पर्सन के लिए अच्छे हैं। ठीक है, it can refers to principles. Value में कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें आ जाती हैं, ठीक है, जो नंबर 1 पर हैं प्रिंसिपल्स हैं, एथिक्स हैं, बिलीफ्स, या फिर मॉनेटरी और non monetary significance of an object, idea और एक्शन। ठीक है, ये सारी चीज़ें आ जाती हैं value में। उसके बाद है they can be personal, cultural और societal, influencing how people perceive and interact with the world around them. वो value जो है वो पर्सनल हो सकते हैं, कल्चरल हो सकते हैं, सोसाइटल हो सकते हैं। वो क्या इन्फ्लुएंस करते हैं कि कैसे जो वो बंदा है वो परसीव कर रहा है आ, उस दुनिया में जो, जो भी मतलब उन सराउंडिंग में उसका जो भी इन्वायरमेंट है वो उसके साथ कैसे इंटरेक्ट कर रहा है और उसकी अपने हिसाब से क्या-क्या value है। तो ये था जस्ट value. ठीक है, उसके बाद belief पर आ जाते हैं।
Belief क्या चीज़ है? <clears throat> Belief belief मतलब यकीन। किसी चीज़ के ऊपर यकीन करना उसको हम क्या बोलते हैं? Belief बोलते हैं। A belief is a mental attitude or conviction. यहाँ पर वर्ड क्या लिखा है? कन्विक्शन लिखा है, जो कि हम कन्विक्शन अपने खुद की हिसाब से किसी भी चीज़ के ऊपर कन्विक्शन लगा रहे होते हैं। That something is true, real or exist, often without empirical evidence or proof. हमने अपने जहन में जो है ना ऐसे एटीट्यूड, ऐसे कन्विक्शन पैदा कर लेते हैं किसी भी चीज़ के मुतालिक, आइदर वो ट्रू है या फिर फॉल्स है, रियल है या नहीं है, वो यहाँ पर एग्जिस्ट कर रही है या नहीं कर रही, हमारे पास उसका प्रूफ है या फिर नहीं है, फिर भी हम क्या करते हैं, बिलीव्स करते हैं अपनी अपनी चीज़ों के मुतालिक। जैसे कि हमारा belief है कि अल्लाह ताला एक है, ये कोई चेंज नहीं कर सकता हमारा belief, क्योंकि ये हमारा belief है ना कि अल्लाह एक है और हमारा नबी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लास्ट प्रॉफिट है और उसके बाद कोई प्रॉफिट नहीं आएगा। ये हमारा belief है। तो ऐसे ही हर इंसान का belief होता है, ठीक है। Belief can encompasses a wide range of ideas from religious and spiritual beliefs to political, scientific और personal conviction. Beliefs जो है ना वाइड रेंज से हम उनको अपने अंदर जो है ना वो ऐसे इंजेक्ट कर रहे होते हैं, ठीक है। वो कौन कौन से आइडियाज़ है वो जिनसे जिनके मुतालिक हम जो है अपने बिलीफ्स करते हैं। टू मेन है, एक रिलीजियस और दूसरा स्पिरिचुअल, जिसके हिसाब से हम अपने पॉलिटिकल, साइंटिफिक या फिर पर्सनल कन्विक्शन करते हैं, ठीक है। रिलीजियस और स्पिरिचुअल में हम देख लें कि क्या चीज़ होती है। रिलीजियस में जैसे लोग लोग जो है वो मज़ारों पे जाते हैं, वहाँ पर दुआ मांगते हैं, ठीक है ना। वो उनका क्या है, वो उनका belief है और वो तावीज़ वगैरह करवाते हैं। अगर हम तावीज़ जो है ना वो पानी में डाल कर पिएंगे तो हमें शिफा मिलेगी, ये उनका belief होता है, ठीक है। Belief जो है वो पर्सन टू पर्सन वेरी करता है, ठीक है ना। अगर मेरा जो belief कोई एक चीज़ पर belief है तो ये मतलब नहीं हो सकता कि जो दूसरा बंदा है उसका भी मेरे जैसा ही belief हो। वो चेंज करता है person to person, culture to culture, context to context. जैसे कि यहाँ पर वो कास्टस होती है, जैसे शिया वगैरह, सुन्नी वगैरह, ऐसा सिस्टम होता है ना, तो सबका अपना belief होता है, ठीक है, जो कि हम नहीं चेंज कर सकते।
So belief are fundamental aspects of human cognition and culture. Belief एक फंडामेंटल एस्पेक्ट है ह्यूमन के लिए, उसको अपने कल्चर में फिट होने के लिए उसके बिलीफ्स होते हैं। ठीक है, तो ये था जस्ट belief. अब हम देख लेते हैं कि belief जो है और value, value and belief को हम फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग में क्यों डिस्कस कर रहे हैं, इनका क्या काम है फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग में। तो देख लेते हैं कि क्या काम है इनका। Value and belief pattern, it is one of the assessment pattern in client described in Gordon's 11 functional health problem. यहाँ पर क्या लिखा है ऊपर, ये असेसमेंट पैटर्न है। ठीक है, जो गार्डन ने 11 फंक्शनल हेल्थ प्रॉब्लम की असेसमेंट पैटर्न दिए थे, उनमें से एक असेसमेंट पैटर्न value और belief pattern का भी है, जो कि हम क्लाइंट्स को क्लाइंट से असेस करते हैं उसके value और belief के बारे में। ठीक है, इस पैटर्न में हमने टोटली क्लाइंट के value एंड belief के बारे में उनसे असेसमेंट लेनी होती है। उस यहाँ पर क्या लिखा है, it is focused on the person value and belief. तो ये था जस्ट उनका काम value एंड belief pattern का फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग में। अब मैं आपको एक मिसाल देती हूँ। ठीक है, जैसे कि एक पेशेंट है, वो जो है ना क्या करता है, तावीज़ लेकर आया है, बोल रहा है कि मैंने ना दवा से पहले तावीज़ पीना है वरना मुझे जो है ना शिफा नहीं मिलेगी। ठीक है, ये क्या है, ये उसका belief है। और वो value किस चीज़ को ज़्यादा दे रहा है, वो अपने जो है तावीज़ है ना वो उनको ज़्यादा value दे रहा है एज़ कंपेयर टू मेडिसन। तो हमने क्या करना है, हमने उनके पहले value और belief के बारे में पूरी नॉलेज लेनी है, उनसे पूछना है कि उनका क्या क्या value और belief है, क्योंकि वो तो पेशेंट है, हमने उनको ठीक करना है, तो हमने उनको मना नहीं करना। ठीक है, हमने जो वो पेशेंट बात कर रहा है तो हमने उनको उनकी बात माननी है। ठीक है, क्योंकि वो उनके value और belief है तो हम तो चेंज नहीं कर सकते ना, तो हमने उनको मना नहीं करना। बेशक वो पी लें तावीज़ वगैरह जो भी है वो कर लें अपनी अपने हिसाब से, हमने बस उनको मेडिसिन देनी है और उनको केयर देनी है, अच्छी केयर देनी है ताकि वो जल्द से जल्द ठीक हो जाए। अगर हमने उनको जल्द से जल्द ठीक करना है तो पहले हमने क्लाइंट या फिर उस पेशेंट के value और belief pattern को अच्छे नमूने से फाइंड आउट करना है कि क्या क्या उसके जो है ना किन किन चीज़ों को वो पेशेंट value दे रहा है। तो अज़ान आ रही है, मिलते हैं अगले वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।